नमस्कार हमारा हिमाचुल में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ मॉनिका ठाकूर और बुलिटिन के शुरुवात करते हैं हिमाचुल की सियासत के साथ हिमाचुल सरकार को कई मुद्दों पर घेरने के लिए बीजेपी ने तैयारी कर ली है दो दिसंबर को विधान सभा के बाहर बीजेपी राजय सरकार के खिलाफ हल्ला बोलेगी वहीं कॉंग्रिस ने भी बीजेपी के आरुपों का जवाब दिया है दो दिसंबर को विधान सभा के बाहर बीजेपी राजय सरकार को खेरेगी हल्ला बोलेगी सरकार के कामकाच पर सवाल उठाएगी हमिरपुर में बीजेपी निताओ का दावा है कि जिले से करीब 2000 कारेकरता इस प्रदर्शन में शिरकत करेंगे बीजेपी जिला महामंत्री अजे शर्मा ने कॉंग्रेस सरकार पर जम कर भडास निकाली तयारी कॉंग्रेस ने भी कर रखी है वार का पलटवार होगा कॉंग्रेस के पास भी बीजेपी के एक एक आरोप पर जवाब तयार है हमेरपूर जिले के कॉंग्रेस नेता राजिंद्र वर्मा ने कहा कि BJP के नेता बयान बाजी कर लोगों को भ्रमित कर रहे हैं इतना ही नहीं कॉंग्रेस ने BJP की केंदर सरकार को बढ़ती महंगाई के लिए जिमेदा ठहलाया धर्मना प्रदर्शनों से कोई सरकारें नहीं गिरती है एक दूसरे को घेरने की रनीती दोनों पार्टियों के नेताओं ने बनाई है दोनों दलों के नेताओं के बीच आरोप प्रत्यारोप पहले से ही चल रहे थे लेकिन अब इसमें और तल्खी बढ़ गई तकरार तेज हो गई लेकिन ही माचल की ठंदी फिजा में अभी सियासी पारा और गर्माएगा अमीरपुर से अरविंद्र सिंग के साथ ब्यूर रिपोर्ट जी मीडिया उदर दो दिसम्बर के तयारी उना में भी हो रही है बीज़पी इस रैली को एतिहासिक बता रही है उना में बीज़पी के एहम बैचक हुई जिसमें बीज़पी के प्रदेश अध्यक्ष सत्पास सक्ती ने भी शुरकत की और राज़सरकार पर जम कर भडास निकाली दो दिसम्बर को विधान सभा के बाहर होने वाली बीज़पी की रैली पार्टी के लिए काफी माइने रखती है यही वज़ए है कि पार्टी ने इस रैली की सफलता के लिए पूरी तरह से कमर कसली है पार्टी पूरा जोर लगा रही है खुद पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष रैली को कामियाब बनाने में जुदे है यह तस्वीरे उना की है जहां बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष अत्पाल सत्ती ने कार्यकरताओं के साथ मीटिंग की और दावा किया कि उना से करीब एक हजार कारयकरता रैली में पहुँचेंगे सत्पाल सत्ती ने साफ कर दिया कि 30 नवंबर से शुरू होने वाले विधान सभा के शीत कालेन सत्र में राज़त सरकार को कोई राहत नहीं दी जाएगी ब्रष्टा चार समेट कई मुद्दो पर सरकार को घेरा जाएगा बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि आज प्रदेश में अराज़कता का माहौल बना हुआ है बार्दी जन्ता पार्टी कांदुस के नकम्मेपन को मांपर उजागर करेगी रुपे हुए विकास के जो कारिया है उन बातों पर भार्दी जन्ता पार्देश में जो अराज़कता का महौल है तो बीजेपी ने अपनी रनीती साफ कर दी है यानि की आगामी विधान सभा सत्र वीर्भद्र सरकार के लिए काफी मुश्किलों वाला साबित होने वाला है बीजेपी राज़स सरकार के खिलाफ नाकेवल सदन के भीतर बलकि सड़क पर भी मोर्चा खोलेगी उनाजी राकेश मलही के साथ ब्यूरो रिपोर्ट जी मीडिया खबर में आगे बढ़ते हैं बात पंचाय चुनावों के करते हैं हिमाचल प्रदेश में पंचाय चुनावों का पहला चरण खत्म हो गया है 57 पंचायतों में से 10 पंचायतों में निर्विरोधी चुनाव संपन हुए जिसके बाद से बीजेपी और कॉंग्रिस ने इन 10 प्रदानों के लिए अपने अपने दावे पेश करने शुरू कर दिये हैं हिमाचल की कपकपाती ठंड में सियासी सरगर्मियों ने पंचाय चुनावों के पहले चरण की चुनाव समाप्त होते ही परदेश की दोनों प्रमुक राजनेतिक पार्टियों ने अपनी ताल ठोकनी शुरू कर दी है परदेश में पहले चरण की 57 पंचायतों के लिए हुए चुनावों में से 10 पंचायतों के परधानों को निर्विरोध ही चुन लिया गया है जिसके बाद से दोनों ही पार्टियां इन 10 परधानों को अपना-पना बताने में कोई कोर कसल नहीं छोड़ दही परदेश में पहले चरण के पंचायत चुनाव 26 नवंबर को हुए है दूसरे चरण की अधी सूचना 28 नवंबर के बाद हो सकती है दोनों ही चुनावों के परिणाम एक साथ घोशित किये जाएंगे विशाल दिवेदी, जी मीडिया, शिमला हिमाचो प्रदेश के मुख्यमंत्री वीरभद सिंग और पूर्द मुख्यमंत्री प्रेमकुमाद धूमल की 25 नवंबर को हुई बैठक पर अब हिमाचो लोखित पाची ने कई सवाल खड़े कर दिये हैं लेकिन अब हिलोपा ने भी बंद कमरे में हुई इस बैचक पर सवाल खड़े कर दिये हैं हिलोपा के अध्यक्ष महेश्वर सिंग दोनों नेताओं की बैचक को मिली भगत बता रहे हैं साथी उन्होंने मुख्यमंत्री पर भी निशाना साथा है और मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि ये सिर्फ एक अपचारिकता थी और कुछ नहीं था तो फिर बंद कमरे में क्यों सारी सरकार कटगरे में खड़ी है और ऐसी स्थिते में आज सरकार पंगू बनकर खड़ी है जो लड़ाई भी थी ब्रश्टा चार की वो सीमित हो गई दो परिवारों हिमाश्र प्रदेश हाई कोट के आदेश के बाद शोहर के लकड़ बजार अड़े पर बने अवैद कबजों को हाई कोट ने इन्हें तोडने के आदेश दिये थे जिसके बाद निगम प्रदन ने पुलिस के मदद से जेसी भी चलाकर इन्हें गिरा दिया है इस दोरान लोगों और निगम प्रदन के अधिकारियों के बीच जड़ब भी देखने को मिली इतना ही नहीं करवबारियों ने बस स्टांट पर पुलिस और परिवार निगम प्रदन के खिलाफ जम कर नारे बादी की All India Law Union की ओर से शिमला के कालबारी हॉल में दो दिवसे सेमिनार का योजन किया जा रहा है जिसमें कोर्ट में लंबत मामलों और समाजिक आर्थिक राज़नितिक मुद्दों पर चर्चा की गई सेमिनार में हिमार्शल हाई कोर्ट के जस्टिस राज़िश शर्मा ने बतौर म आज जो हमारी दूइवार्श ये जो सेकंड बायनियल कॉन्फरेंस हो रही है शिमला में इसमें हमारे मुखे जो चर्चा है आज समेलर में होने वाली है उसमें राइट व एक्सपरेशन और विमन वाइलेंस है लोगों के डिमोक्रिटिक राइट्स है इन मुखे बातों प गुर्दे में पत्री का इलाज अब हिमाचल प्रदेश में सरल होने जा रहा है इसके लिए आधुनिक पक्नीक का इस्तेमाल किया जा रहा है शुकरवार को आईजी एमसी में लिथ्रो ट्रिप्सी मशीन स्थापित की गए हिमाचल प्रदेश के सबसे बड़े अस्पताल आईजी एमसी में अब गुर्दे की पत्री के आपरेशन के लिए ना तो चीर फाड होगी और ना ही लंबी उपचार प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा क्योंकि आईजी एमसी में प्रदेश की पहली लिथ्रो ट्रिप्सी मशीन स्थापित कर दी गई है खरीब 3 करोड रुपए की लागत से स्थापित इस मशीन के जरिए अमरीज के गुर्दे को इलेक्ट्रिक लेजर से पत्री को पाउडर बनाकर यूरिन के रास्ते बाहर निकाला जाएगा डॉक्ट्रों के मुताबिक जहां पहले मरीज को पत्री निकालने के लिए कई दिनों तक अस्पताल में दाखिल किया जाता था तो वहीं अब सिर्फ आदे घंटे में ही गुर्दे से पत्री को बिना ओपरेशन बाहर निकाला जा सकेगा सबसे खास बात ये है कि ये आधुनिक मशीन BPL और IRDP श्रेणी के लोगों के लिए बिलकुल मुफ्त होगी जबकि बाकी मरीज केवल साथ हजार रुपए में इस तकनीक से अपना इलाज करवा सकेंगे वैसे इसमें कोई दोराए नहीं है कि IGMC में इस तकनीक के स्थापित होते ही इस एंसान के विकास को नई गती मिलेगी मोहित प्रेम शर्मा के साथ न्यूस्डेस रिपोर्ट जी मीडिया शिमला पहाड़ी इलाखों में इस थाई विकास के लिए जाग रुकता फिलाने के मकसल से शिमला में 120 शिल्पकारों की बैठक हुई ही माश्रुपदेश चाप्टर ओफ इंडियन सिश्यूर अफ आर्किटेक्चर की तरफ से सेमिनार का योजन किया गया सिस्मिक जून चार और चार में शामिल शिमला में और इसके अन्य पहाड़ी लाकों में कैसे कस्पों के बोच को कम किया शाए और स्थाई विकास के लिए आगे कैसे बड़ा शाए इस मुद्दे पर शिल्पकारों का मानना है कि गहन विचार चार्चा की जरूरत है पर चार्चा की जरूरत है आगे बड़त में मौसम की बात करते हैं शिमला में शुकरवार का दिन सबसे ठंडा रिकोर्ट किया गया मनाली में नियुंतन तापमान शुन्य दिशमलव दो रिकॉर्ड किया गया और कुल्लू के भुंतर में 7.5 रिकॉर्ड किया गया उधर हिमाचल के तमाम इलाकों में हलकी बारिश का सिसला जारी रहा हाला कि आज मौसम में थोड़ी तबदीली देखने को मिल रही है हिमाचल में अलरडी विंडर है अरप्रोच कर चुका है और जो तापमान आज का है खास करके जो शिमला का है यह लुएस टेंपरचर है इस सीजन का इस सीजन में जो तापमान इससे पहले 6.4 डिगरी लुएस था कल्ट से तो बहुत बुरा हाल हो गया ठंड से ना बस काम भी करना मुश्कल हैंगी ताँ करके आइस बार तो जल्दी मौसम क्राब हो गया और बार चे जाबर को गारी ऐसा कोई चक्कर बन रही है इस इस साथ इस बुलेच में फिला लेता है लेकिन आप देखते रहे हैं जी पंचाब हरियाना हिमाचित